डेली, वीकली और मंथली राशिफल के साथ साथ Jyotish, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए। ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल Jyotish आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। यह वीडियो है 28 मई 2022 सैटरडे यानी कि शनिवार के दैनिक राशिफल के बारे में। ये एक बहुत ही सामान्य सा ज्योतिषीय विश्लेषण होता है। आपकी गाइडेंस के लिए राशिफल दिया जाता है और आपकी सुविधा के लिए राशिफल एक दिन पहले प्रदर्शित होता है। दैनिक राशिफल चंद्र राशि पर आधारित होता है और हर राशि के साथ उपाय भी बताया जाता है। राशिफल की तरफ हम अवश्य अग्रसर होंगे, लेकिन एक बार उससे पहले दिन के पंचांग पर एक संक्षिप्त सी नज़र डाल लेते हैं। 28 मई 2022 का पंचांग इस तरह से है। तिथि रहेगी त्रयोदशी, नक्षत्र रहेगा भरणी, योग रहेगा शोभना, करण रहेगा वाणिज्य और वार रहेगा शनिवार और कृष्ण पक्ष चल रहा है। सूर्य महाराज 5:26 AM पर उदय होंगे, अस्त होंगे 7:13 PM पर। चंद्रमा मेष में रहेंगे और उनका नक्षत्र रहेगा भरणी और सूर्य महाराज वृषभ में रहेंगे और उनका नक्षत्र रहेगा रोहिणी। कुछ विशेष मुहूर्तों की बात करेंगे। ब्रह्म मुहूर्त 4:04 AM से 4:45 AM, अभिजीत मुहूर्त 11:52 AM से 12:47 PM और अमृत काल 11:25 PM से 1:10 AM। अशुभ मुहूर्तों की बात करते हैं। राहु काल 8:53 AM से 10:36 AM और गुलिक काल 5:26 AM से 7:09 AM। इन दोनों ही अशुभ मुहूर्तों में यदि आज आपको घर से निकलना हो तो भैरव चालीसा का एक बार पाठ करके ही आपको घर से निकलना है। तो यह था पंचांग। चलेंगे राशिफल पर, शुरुआत करेंगे मेष के साथ। Mesh Rashi के जातकों के लिए दिन मिला जुला सा दिख रहा है। अ, किसी चीज़ को लेकर बहुत इनसिक्योरिटी रहेगी और पर्सनल लाइफ में बहुत ज़्यादा ये चीज़ लग रही है। इनसिक्योर्ड रहेंगे और वो चीज़ हर चीज़ पर, हर आपके लाइफ के एस्पेक्ट पर एक नेगेटिव इम्पैक्ट आज डाल सकती है। लाइफ में बहुत चेंज लाने का प्रयास कर रहे हैं, बहुत कोशिश करते हैं, जो भी ट्राई कर सकते हैं करते हैं, लेकिन वो चेंज नहीं आ पा रहा। इसके पीछे कई कारण हैं। एक तो देखिए, जब भी कुछ बड़ा चेंज लाना होता है तो सिर्फ एक दो चीज़ें नहीं बदलनी पड़ती, काफ़ी चीज़ें बदलनी पड़ती हैं। तो आप सोच तो रहे हैं, आपके थॉट प्रोसेस में तो है हाँ कि मुझे बदलना है, लेकिन उसके लिए क्या-क्या स्टेप्स उठाने हैं, शायद अभी आप उन स्टेप्स को उठाने के लिए या तो रेडी नहीं हैं या फिर उठाना नहीं चाहते। यदि अपनी लाइफ में परिवर्तन चाहते हैं तो आपको कुछ बड़े चेंजेस लाने पड़ेंगे, बड़े स्टेप्स उठाने पड़ेंगे, तभी वो ट्रांसफॉर्मेशन जो आप चाह रहे हैं वहाँ तक पहुँच पाएंगे।
थोड़ा स्पिरिचुअल रहेंगे आज, इंट्यूशन बहुत अच्छी रहेगी वैसे आपकी। कुछ भ्रम की स्थिति ज़िंदगी में यदि बनी हुई थी पिछले कुछ दिनों से, आज उसका अंत हो सकता है। तो मिश्रित सा दिन दिख रहा है, ऐसा लग रहा है कि कोई नई शुरुआत आपके लाइफ में आने वाले दिनों में होने वाली है और उसको लेकर काफ़ी आज उत्साहित रहेंगे। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं अच्छा दिन है। एक आकर्षण रहेगा अलग सा आपके अंदर। यदि कॉरपोरेट सेक्टर में काम करते हैं तो तो आज का दिन बहुत अच्छा है। जहाँ तक बिजनेस की बात है, आपसे मैं एक ही चीज़ कहूँगा कि प्रैक्टिकल डिसीजंस के ऊपर इमोशंस हावी हो रहे हैं और इसका एक नेगेटिव इम्पैक्ट आपके बिजनेस पर पड़ रहा है। लव लाइफ पे चलते हैं, थोड़ा एफर्ट डालिए। जो लोग सिंगल हैं उनसे भी यही कहूँगा और जो लोग रिलेशनशिप में हैं उनसे भी यही चीज़ कहूँगा कि थोड़ा सा एफर्ट डालिए। एफर्ट्स की कहीं कमी आ रही है और आपके पार्टनर एक्सपेक्ट करते हैं आपसे कि थोड़ा सा आप उनकी तरफ और ध्यान दें, उनको उनको एक प्रायोरिटी में रखें। और जो सिंगल हैं, यदि आप रिलेशनशिप में आना चाहते हैं तो वो लेड बैक एटीट्यूड से निकलना पड़ेगा, तभी आप आगे बढ़ पाएंगे। वैवाहिक जीवन की जहाँ तक बात है, यहाँ पे सब कुछ अच्छा दिख रहा है, बैलेंस दिन रहेगा और एक जो स्टेबिलिटी आप चाहते थे कि हाँ पिछले दो तीन दिन से जो नहीं मिल रही थी वैवाहिक जीवन में, आज उसकी प्राप्ति हो सकती है। बहुत अच्छा दिन है। स्टूडेंट से ये कहूँगा कि आज का दिन है अपने माइंड को थोड़ा रेस्ट देने का। यदि बहुत ही ज़्यादा पढ़ रहे हैं तो कभी-कभी एक जो आपका मस्तिष्क है वो थक जाता है और कुछ ऐसा ही शायद आपके साथ हो रहा है, तो थोड़ा सा रेस्ट आज अपने माइंड को, इवन अपनी बॉडी को भी दीजिएगा। जहाँ तक सेहत की बात है, पैरों से संबंधित रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका कार्यस्थान अत्यंत बली है, तो <clears throat> कार्य क्षेत्र में वैसे तो दिन अच्छा है, लेकिन थोड़ा इनसिक्योर सा वहाँ पे भी रह सकते हैं और उसके कारण परफॉर्मेंस पर भी कुछ प्रेशर, कुछ नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ सकता है। आपके लिए उपाय है भैरव जी का ध्यान करते हुए ओम भैरवाय नमः इस मंत्र का 27 बार जाप करना है। शुभ अंक है 9, कलर है वायलेट, भाग्य प्रतिशत है 70%। अब चलते हैं Taurus यानी कि वृषभ की तरफ। कम्युनिकेशन पे ध्यान दीजिएगा अपनी, आपकी बातें शायद लोगों तक ढंग से नहीं पहुंच पाती, जो बोलते हैं लोग समझ नहीं पाते। थोड़े फ्रस्ट्रेटेड रहेंगे आज और ये फ्रस्ट्रेशन सुबह सुबह के समय में थोड़ी ज़्यादा रहेगी। आपसे मैं एक ही चीज़ कहूँगा कि डिटर्मिनेशन का लेवल थोड़ा इंक्रीज़ करना पड़ेगा अपनी लाइफ में। कहीं कहीं पे डिटर्मिनेशन बहुत कम हो जाती है और इसके कारण आगे नहीं बढ़ पाते। आज धोखा मिलने के बहुत प्रबल योग हैं, थोड़ा बच के रहिएगा। और फेक कमिटमेंट, फॉल्स कमिटमेंट मत कीजिएगा किसी को। किसी को खुश करने के लिए कोई ऐसी बात मत बोल दीजिएगा कि जो सच नहीं है। जो जैसा है उसको वैसा ही आज बोलेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। करियर पे चलते हैं, थोड़ा अकेला फील कर सकते हैं। हो सकता है आपको ये लगे कि आपको इग्नोर किया जा रहा है, आपको साइडलाइन किया जा रहा है और ये भावना आज आपको थोड़ा सा परेशान करेगी। पिछले कुछ दिनों से भी शायद ये चल रहा है। जहाँ तक बिजनेस की बात है, यहाँ पे दिन अच्छा है। यदि आप रियल एस्टेट या गोल्ड से जुड़ा कुछ भी काम करते हैं या ज्वेलरी से जुड़ा कुछ भी काम करते हैं तो आज का दिन अच्छा रहेगा। लव लाइफ पे चलते हैं। अट्रैक्शन बना रहेगा एक दूसरे के बीच में, आकर्षण बना रहेगा, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण होता है, तो अच्छा रहेगा दिन आज का लव लाइफ में, रिलेशनशिप में। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, थोड़ा स्टेगनेट सी हो गई है आपकी जो शादीशुदा ज़िंदगी है। थोड़ा आपको आगे बढ़ना पड़ेगा, कुछ नया करना पड़ेगा, कुछ मूवमेंट लानी पड़ेगी अपनी रुकी हुई शादीशुदा ज़िंदगी में। स्टूडेंट्स से यही कहूँगा कि पुरानी बातों पे मत जाइएगा, पुराने बुरे एक्सपीरियंसेस पे मत जाइएगा। एक बार उस भाव में चले गए तो पूरा दिन अपना वेस्ट कर देंगे। सेहत के हिसाब से आ, कोई उल्टा सीधा कुछ खाने के कारण आज आपको प्रॉब्लम हो सकती है। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका भाग्य स्थान अत्यंत बली है, तो कहीं ना कहीं भाग्य का साथ तो मिलेगा। इसके साथ ही यदि आप इन्वेस्टमेंट के बारे में सोच रहे हैं तो अभी कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी तो आ सकती है, लेकिन अभी उसको एनालाइज कीजिएगा, बहुत जल्दी उस पर निर्णय मत लीजिएगा। उपाय है भैरव जी का ध्यान करते हुए दो सरसों के तेल के दिए जलाने हैं और भैरव चालीसा का एक बार पाठ करना है। शुभ अंक है आपका पाँच, कलर है आपका वॉयलेट और भाग्य प्रतिशत है सेवेंटी फाइव परसेंट। आप चलते हैं Gemini यानी कि मिथुन की तरफ। थोड़े इमोशनल फील करेंगे सुबह सुबह के समय। हो सकता है कोई पुरानी यादें, कोई भूली बिसरी यादें आ जाएं और थोड़ा सा आपको भावुक बना दे, लेकिन उसके बाद ज़िंदगी एक लय पकड़ लेगी, दिन एक लय पकड़ लेगा और चीज़ें आगे की तरफ बढ़ेंगी। कुछ नया सीखने का प्रयास कर सकते हैं। ऐसा लग रहा है कि किसी चीज़ को लेकर बहुत तैयारी कर रहे हैं अपनी लाइफ में, कोई बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ है, पर्सनल लाइफ में हो सकती है, प्रोफेशनल लाइफ में हो सकती है, और वो प्रिपरेशन आपकी सही डायरेक्शन में भी जा रही है और इसके कारण थोड़ा कंटेंट भी रहेंगे आज। आज कुछ बहुत अच्छा आपके साथ हो सकता है, आपकी पर्सनल लाइफ में ज़्यादा चांसेस हो रहे हैं कि कुछ अच्छा हो जाएगा, जिसके कारण एक बहुत ही सुखदायक सा माहौल रहेगा आसपास, जो ऑब्वियसली आपको पॉजिटिव फील कराएगा। एक तरह से पूरा दिन आपका सेटिस्फैक्शन के साथ बीतने वाला है। दिन की शुरुआत थोड़ी इमोशनल रहेगी, अदरवाइज़ तो पूरा दिन कंटेंटमेंट, सेटिस्फैक्शन के साथ बीतेगा। थोड़ा लेज़ी ज़रूर फील करेंगे आज, और उसमें कुछ अलग भी नहीं है, कभी-कभी हर व्यक्ति थोड़ा लेज़ी फील करता है, वैसा ही थोड़ा आज आपके साथ होगा। बस ये कोशिश कीजिएगा उस लेजीनेस के कारण कोई काम आपका छूट ना जाए। करियर पे चलते हैं जो लोग जॉब करते हैं, तो यदि आप हेल्थ केयर में हैं, हेल्थ केयर इंडस्ट्री में हैं, तो आज का दिन बहुत अच्छा रहेगा। बिजनेस के हिसाब से आपसे मैं यही कहूँगा कि यदि कुछ बड़ा अचीव करना चाहते हैं तो प्लानिंग आपकी अभी इनिशियल स्टेज पे है, सही डायरेक्शन में जा रहे हैं, लेकिन अभी इनिशियल स्टेज में है, इसलिए जल्दबाजी में कोई निर्णय अभी मत लीजिएगा। लव लाइफ पे चलते हैं। आज का दिन है अपने आप से प्यार करने का। बहुत ध्यान देते हैं अपने पार्टनर पे, ठीक है, अच्छी चीज़ है, लेकिन कभी-कभी अपने आप को भी प्यार करना चाहिए और आज का दिन उसके लिए उपयुक्त है। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, थोड़े डोमिनेट करने की कोशिश करेंगे आप, और शायद कर भी रहे हैं, शायद ये पता नहीं चल रहा आपको, थोड़े डोमिनेटिंग हो गए हैं, इस पर कंट्रोल कीजिएगा। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, आज बहुत अच्छा दिन तो नहीं जाएगा। किसी चीज़ को लेकर सनक चढ़ गई है शायद आपके जीवन में और वो आपके स्टडी लाइफ को हैम्पर कर रही है, मतलब कि नेगेटिव इम्पैक्ट डाल रही है। जहाँ तक सेहत की बात है, कफ रोग तंग कर सकते हैं। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका आठवां स्थान अत्यंत बली है। अचानक से पैसों के संबंध में कोई पॉजिटिव न्यूज़ आ सकती है। उपाय है शनि महाराज का ध्यान करते हुए उनको दो सरसों के तेल के दिए अर्पण करें और शनि चालीसा का एक बार पाठ करें। शुभ अंक है आपका छः, शुभ कलर है आपका गोल्डन, भाग्य प्रतिशत है सेवेंटी परसेंट। अब चलते हैं cancer यानी कि kark Rashi की तरफ। अच्छा दिन है, कोई ना कोई इच्छा पूरी हो सकती है, कोई ना कोई ड्रीम पूरा हो सकता है। काफ़ी डिटरमाइंड रहेंगे, हर कार्य को एक चैलेंज की तरह एक्सेप्ट करेंगे और हर कार्य में परफेक्शन लाना चाहेंगे और अपनी लाइफ में अथॉरिटी तो रखेंगे आज, लेकिन फिर भी सौम्यता भी रखेंगे। मतलब कि ऐसा नहीं कि अगर अथॉरिटी रख रहे हैं तो दूसरी तरफ लोगों से गलत तरह से बात कर रहे हैं, सौम्यता रखेंगे। वैसे भी kark Rashi के जातक, इनकी वाणी, इनका व्यवहार काफ़ी सौम्य होता है और उसका कभी-कभी इनको कुछ नेगेटिव इम्पैक्ट भी झेलना पड़ता है, क्योंकि कभी-कभी अति सौम्य हो जाते हैं और लोग इनका इसी सौम्यता का फ़ायदा भी अवश्य उठाते हैं। ऐसा लग रहा है कि अभी आपको अपनी पूरी लाइफ को एक तरह से स्ट्रक्चर में लाना पड़ेगा। ठीक है, जीवन चल रहा है, लेकिन सिर्फ चल ही रहा है। आप चाहते हैं कि जीवन दौड़े, लेकिन वो दौड़ नहीं रहा है। इसके लिए यही कमी है कि आपने अपनी लाइफ को एक स्ट्रक्चर नहीं दे रखा, एक प्लानिंग नहीं दे रखी। सोच रहे हैं कि क्या करना है, प्लानिंग भी करते हैं कि हाँ हाँ ये ये बदलाव करने हैं, लेकिन उस बदलाव को धरातल पर नहीं उतार पाते, मतलब कि उस चेंज को एग्जीक्यूट नहीं कर पाते। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए कि अपनी लाइफ में चेंजेस लाना शुरू कर दें। थोड़ा कम इमोशनल रहा कीजिए, लेकिन शायद आपको कहना ये गलत बात है क्योंकि भावुक राशि है, जल तत्व की राशि है, तो भावुक रहते ही हैं ये व्यक्ति। और अभी वैसे भी कृष्ण पक्षी चल रहा है तो थोड़ा सा आज भावुकता ज़्यादा रहेगी।
करियर पे चलते हैं। थोड़ा काम का बर्डन ज़्यादा रहेगा और शायद पिछले कुछ समय से ज़्यादा हो रहा है। थोड़ा कंट्रोल करने की कोशिश कीजिए। हो सकता है लोग आपको ज़्यादा काम दे रहे हों जानबूझ के, आपके जो सीनियर्स हैं, क्योंकि आप शायद कुछ कहते नहीं, आप काउंटर नहीं करते, आप एक, आपकी इमेज भी बहुत अच्छी है, तो इसके कारण आप ज़्यादा काम एक्सेप्ट भी करते हैं और उसको, वो जो बर्डन है उसको झेलते भी हैं। जहाँ तक बिजनेस की बात है, ठीक ठाक सा दिन है। आपसे मैं यही कहूँगा कि जो समय के साथ बदलाव होता है शायद आप वो नहीं ला पा रहे और इसके कारण कहीं बिजनेस पीछे होता जा रहा है। लव लाइफ पे चलते हैं। जिनका अभी अभी रिलेशनशिप स्टार्ट हुआ है, आज का दिन अच्छा है क्योंकि एक दूसरे को जानने का मौका प्राप्त हो सकता है। वैवाहिक जीवन के हिसाब से पैशन जो कहीं खो गया था पिछले कुछ दिनों से, आज वो वापस आपके वैवाहिक जीवन में आ सकता है। स्टूडेंट्स के लिए दिन ठीक ठाक है, थोड़ा ग्रुप स्टडीज़ पर ध्यान करेंगे तो आज और अच्छा रहेगा। सेहत के हिसाब से एंग्जाइटी तंग कर सकती है। सर्वाष्टक के हिसाब से सातवां स्थान अत्यंत बली है। जो लोग बिजनेस करते हैं, आपसे मैं यही कहूँगा कि थोड़ा अपने बिजनेस की मार्केटिंग पे ध्यान दीजिए। आपके लिए उपाय यह है कि आपको शनि चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है छः, कलर है येलो, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। चलते हैं Leo यानी कि सिंह की तरफ। आज का दिन अच्छा है, सक्सेस की प्राप्ति होगी, मान सम्मान मिलेगा, जो सेल्फ कॉन्फिडेंस था, सेल्फ एस्टीम थी वो बढ़ेगी। बहुत अच्छा दिन दिख रहा है आज का। थोड़ी इंस्पिरेशन ढूंढिए अपने लाइफ में। जहाँ पे भी रुक जाते हैं, जहाँ पे भी थम जाते हैं, किसी ऐसे व्यक्ति को देखिए अपने फील्ड में जो बहुत ऊपर है, यकीन मानिए उससे आगे बढ़ने की प्रेरणा तो मिलेगी ही, आपका आगे बढ़ने का जो रास्ता है वो अपने आप आपके माइंड में क्लियर हो जाएगा। तो अगर कहीं पे अपने आप को थमा हुआ पाते हैं, लाइफ लग रही है कि कहीं पे बैलगाड़ी की तरह आगे बढ़ रही है, तो अपने फील्ड के जो भी आप करते हैं उस फील्ड के, या जिससे भी आप इंस्पायर होते हैं, ज़रूरी नहीं कि काम के फील्ड में ही, ऐसे कई लोग हैं जो इंस्पिरेशनल होते हैं, उनकी जीवनी पढ़िए, उनके बारे में पढ़िए, आपको कुछ बहुत ही अच्छा प्राप्त होगा। चेंज बहुत ज़रूरत है आपकी लाइफ में। चेंज लाना चाह रहे हैं लेकिन स्थिरता कुछ ज़्यादा ही आ जाती है। जो भी चेंज लाना चाह रहे हैं उसको जल्दी से जल्दी अपनी लाइफ में इम्प्लीमेंट कर लीजिए, वरना प्रॉब्लम होगी। अपने आसपास के लोगों से संबंधों पर काम कीजिए। सिर्फ गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड और पति पत्नी ही एक संबंध नहीं होते, दोस्त होते हैं, रिश्तेदार होते हैं। ऐसा लग रहा है कि दो तीन लोगों को छोड़कर ज़्यादा किसी से बातचीत नहीं कर रहे। होता है कभी-कभी सबकी लाइफ में, लेकिन अगर ये प्रोलॉन्ग हो जाता है, ज़्यादा टाइम तक खिंच जाता है तो प्रॉब्लम होती है। और एक टाइम टेबल में ले आइए अपने लाइफ को तो अच्छा रहेगा। ऐसा लग रहा है कि खाने का समय नहीं, पीने का समय नहीं, काम पे जाने का समय नहीं, आ, काम से आते हैं तो उसके बाद क्या करना है क्या नहीं करना, मतलब कि पूरी अस्त व्यस्त ज़िंदगी चल रही है क्योंकि टाइम टेबल नहीं है। तो थोड़ा सा इस चीज़ पर कंट्रोल करेंगे, इसको एक नियमबद्ध तरीके से अपने जीवन को जीना शुरू कर देंगे तो अच्छा रहेगा। करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं, आज का दिन अच्छा है क्योंकि कार्य क्षेत्र में कोई काम अटक रहा था तो वो कार्य आज आपका पूरा हो सकता है। जहाँ तक बिजनेस की बात है, यहाँ पे भी वही कहूँगा कि आपको चेंजेस लाने की ज़रूरत है और वो चेंजेस आप नहीं ला रहे। आपको पता है आपके कलीग्स, आपके एम्प्लॉयज़, आपके पार्टनर्स बोलते हैं कि भाई ये चेंज करना है, लेकिन आप नहीं कर रहे। अब इसके पीछे क्या कारण है ये आप बेहतर जानते होंगे, लेकिन चेंज बहुत इंपॉर्टेंट है। लव लाइफ पे चलते हैं। नया रिलेशनशिप स्टार्ट करने के लिए दिन अच्छा है। जो लोग ऑलरेडी रिलेशनशिप में हैं उनसे यही कहूँगा कि यदि आप दोनों के बीच में कहा सुनी चल रही थी तो आज का दिन है, थोड़ा सा आप प्रयास करेंगे, चीज़ें आराम से सुलझ जाएंगी। वैवाहिक जीवन में बहुत अच्छा दिन है। बस एक चीज़ ध्यान में रखिएगा कि जब अपने लाइफ पार्टनर से दूसरों के सामने बात करते हैं, जब आप आपस में बात करते हैं तो चलिए ठीक है, कुछ भी शब्द आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जब किसी और के सामने अपने पति या पत्नी से बात करते हैं तो कोई भी ऐसा शब्द मत यूज़ किएगा करिएगा जिससे उनकी थोड़ी बेइज्जती हो या थोड़ी उनकी जो उनका जो मान सम्मान है उसको थोड़ी हानि पहुंचे। ये बिल्कुल मत कीजिएगा। ये थोड़ा सा उनको तो बुरा लगेगा ही, आगे चलकर आपके वैवाहिक जीवन में भी प्रॉब्लम ला सकता है। सेहत, स्टूडेंट्स के लिए यही कहूँगा कि आज का दिन थोड़ा कन्फ्यूजन भरा रहेगा, बहुत कंफ्यूज रहेंगे। सेहत के हिसाब से एसिडिटी की प्रॉब्लम तंग करेगी। जहाँ तक सर्वाष्टक की बात है, आपका छठा स्थान अत्यंत बली है। दिन की शुरुआत में आपको ये ध्यान रखना है कि कोई भी ऐसी चिंता में अपने आप को नहीं डालना जिसके कारण पूरा दिन ही आपका वेस्ट हो जाए। तो दिन की शुरुआत आज की आपको बहुत पॉजिटिव करनी है। उपाय है शनि महाराज का ध्यान करते हुए दो सरसों के तेल के दिए उनको अर्पण करें। शनि चालीसा का एक बार पाठ करें। शुभ अंक है आपका छः, कलर है आपका ऑरेंज, भाग्य प्रतिशत है सेवेंटी परसेंट। अब चलते हैं कन्या यानी कि Virgo की तरफ। दिन आज का वैसे अच्छा ही रहेगा आपका, थोड़ा हंसी मजाक रहेगा आपके व्यक्तित्व में, जो कि अच्छा भी होता है। आसपास की चीज़ों को लेकर बहुत सेंसिटिव रहेंगे। फ्यूचर के बारे में भी आज सोचेंगे और ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा सोच विचार करेंगे, बस थोड़ा सा एक कॉन्शियस एफर्ट रहेगा कि हाँ भाई आने वाले दो तीन हफ्ते कैसे जाएंगे उसके बारे में सोच विचार ज़रूर करेंगे। नकारात्मकता को अपनी ज़िंदगी से थोड़ा निकालने का प्रयास करें तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। कभी-कभी ऐसा लगता है कि सब कुछ अच्छा चलते हुए भी अचानक से नेगेटिव फील करना शुरू कर देते हैं और वो चीज़ आपके लिए बहुत सारे आपके लाइफ के एस्पेक्ट पर एक नेगेटिव इम्पैक्ट डाल रही है। दिन अच्छा है, हंसी मजाक रहेगा, सब कुछ रहेगा, लेकिन अचानक से कुछ या तो आपका कोई ट्रिगर पॉइंट है जिसको जो भी टच होता है या कुछ भी ऐसा होता है तो आप एकदम किसी नकारात्मक दुनिया में चले जाते हैं। इस चीज़ पर थोड़ा कंट्रोल कीजिए, एक बैलेंस की ज़रूरत है आपको अपने लव लाइफ में, प्राइवेट लाइफ में, पर्सनल लाइफ में, प्रोफेशनल लाइफ में, सब में एक बैलेंस लाने की ज़रूरत है और उस पर काम आप आज से कर सकते हैं। मुझे लगता है आपको कोई ना कोई साधना, कोई ना कोई मेडिटेशन अवश्य करनी पड़ेगी, आ, करनी चाहिए, और भले ही नहीं आती हो, वो सीखने के लिए, उस तरफ बढ़ने के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं, कुछ बड़े निर्णय आपको लेने पड़ सकते हैं अपने कार्य के संबंध में, और वो निर्णय आपके फ्यूचर को लेकर बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। बिजनेस पे चलते हैं, जो लोग बिजनेस करते हैं, आज कोई बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी आपको प्राप्त हो सकती है जो आपके बिजनेस के लिए अच्छी तो रहेगी, आपके बिजनेस को एक नए लेवल पर भी लेके जा सकती है, उसको ग्रैब करने के लिए तैयार रहिएगा। लव लाइफ पे चलते हैं, बहुत भ्रम की स्थिति रह रही है आपके दोनों के बीच में, कई चीज़ें हैं जो कन्फ्यूजन क्रिएट कर रही हैं। धीरे धीरे कर कर एक एक चीज़ को सॉल्व करेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, थोड़ा डिस्ट्रैक्टेड रहेंगे और ये डिस्ट्रैक्शन आपको तंग करने वाली है। स्टूडेंट्स से यही कहूँगा कि फ्यूचर को तो आपको सोचना पड़ता ही है, कोई उसमें नेगेटिव चीज़ नहीं है, लेकिन अभी इतना फ्यूचर के बारे में सोच रहे हैं कि प्रेजेंट में कंसंट्रेट कर ही नहीं पा रहे हैं। सेहत के हिसाब से आपको लोअर बैक में थोड़ा दर्द रहेगा। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका पांचवा स्थान अत्यंत बली है। किसी क्रिएटिव फील्ड में काम करते हैं तो आज लाभ हो सकता है। उपाय है शनि महाराज का ध्यान करते हुए शनि चालीसा का एक बार पाठ कीजिए और शनि देव को दो सरसों के तेल के दिए अर्पण कीजिए। शुभ अंक है सात, कलर है आपका ब्लू, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। अब चलते हैं Libra यानी कि तुला की तरफ। दिन बहुत अच्छा है आज, ऊर्जा बहुत अच्छी रहेगी, एक जो एनर्जी होती है फिजिकल मेंटल दोनों ही बहुत अच्छी रहेगी। दान पुण्य करने का अवसर प्राप्त हो सकता है यदि क्षमता हो और मन में चल रहा हो कि हाँ भैया यहाँ पे दान पुण्य करना है, यहाँ पे मदद करनी है, तो आज कर दीजिएगा, अच्छा लगेगा आपको, एक बहुत अच्छी फीलिंग मन में रहेगी। उसके कारण गलतियाँ थोड़ी बहुत कर सकते हैं, छोटी मोटी गलतियाँ करेंगे और उसके कारण ज़्यादा बुरा मत फील करिएगा, क्योंकि दिन अच्छा है, आज के दिन का लाभ उठाना है। छोटी मोटी गलतियाँ यदि हो जाएं, क्योंकि ऐसा दिख रहा है दिन की शुरुआत में ही कुछ काम आपका अपनी ही गलतियों से अटक सकता है या बिगड़ सकता है, वो छोटी सी गलती के कारण अपना पूरा दिन वेस्ट मत कीजिएगा, क्योंकि दिन बहुत अच्छा है। अच्छे थॉट्स आएंगे, अच्छे आइडियाज़ आएंगे, नई नॉलेज गेन कर पाएंगे, तो बहुत ही ज़्यादा शुभ दिन दिख रहा है। आज के दिन का आपको लाभ उठाना है। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं, ट्रस्ट फैक्टर कम हो रहा है एक दूसरे के प्रति। जहाँ पे भी काम करते हैं एक दूसरे के प्रति विश्वास बहुत इंपॉर्टेंट होता है। कई बार ऐसा होता है कि यदि माहौल अच्छा होता है तो एक व्यक्ति में कुछ कमी भी होती है तो उसका जो कलीग है वो उस चीज़ को कवर अप कर लेता है, लेकिन आजकल ये थोड़ा कम हो गया है क्योंकि कंपटीशन इतना बढ़ गया है, हर व्यक्ति एक दूसरे का प्रतिद्वंदी है। लेकिन अगर थोड़ा विश्वास बना रहेगा, जिसकी शायद थोड़ी कमी हो गई है, तो आपके लिए अच्छा रहेगा। जहाँ तक बिजनेस की बात है, बहुत अच्छा दिन है, लीडरशिप क्वालिटी दिखा, दिखाने का दिन है। यदि पार्टनरशिप में काम करते हैं, पार्टनरशिप में आपका बिजनेस तो, तो एक लीडर बन के आज उभर सकते हैं। लव लाइफ पे चलते हैं, थोड़ी मैच्योरिटी की ज़रूरत है, स्पेशली उन लोगों के लिए जो बहुत यंग हैं, रिलेशनशिप में हैं, पाँच छः महीने हो चुके हैं। देखिए, जब समय आगे बढ़ता है, रिलेशनशिप थोड़ा पुराना होता है तो मैच्योरिटी आनी चाहिए और शायद आपके पार्टनर भी आपसे थोड़ा अब ये चीज़ एक्सपेक्ट करते हैं। वैवाहिक जीवन की बात करें तो आज का दिन है कि दोनों साथ में बैठकर कुछ बातचीत करें और देखें कि कहाँ पे एक दूसरे की थिंकिंग मैच हो रही है, कहाँ पे थॉट प्रोसेस है, क्या दोनों एक दूसरे के बारे में या अपने फ्यूचर के बारे में सोचते हैं। अगर आज एक बहुत ही क्लियर और ओपन हार्ट कन्वर्सेशन आप दोनों के बीच में हो गया तो आने वाला समय वैवाहिक जीवन के लिए बहुत अच्छा रहेगा। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, आज डिस्ट्रैक्टेड रहेंगे, ध्यान थोड़ा सा भटकेगा। सेहत के हिसाब से बहुत अच्छा दिन है, आज कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही। जहाँ तक सर्वाष्टक की बात है, आपका चौथा स्थान अत्यंत बली रहेगा। इन्वेस्टमेंट के बारे में सोच रहे हैं तो समय अच्छा चल रहा है। अगले दो तीन दिन में अगर कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलती है तो सोच सकते हैं, आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। आपके लिए उपाय यह है कि आपको भैरव चालीसा का दो बार पाठ करना है और भैरव जी को एक सरसों के तेल का दिया अर्पण करना है। शुभ अंक है पाँच, शुभ कलर है आपका वाइट, भाग्य प्रतिशत है सेवेंटी परसेंट। चलते हैं Scorpio यानी कि वृश्चिक की तरफ। दिन ठीक है, आ, कहीं ना कहीं से आपको रिकग्निशन, रिस्पेक्ट मिल सकती है, जो रिस्पेक्ट आप डिज़र्व भी करते हैं। काफ़ी मेंटली काफ़ी एक्टिव रहेंगे, अपने जो इंटेलेक्चुअल साइड है, आपकी जो बुद्धिमत्ता है उसका बहुत अच्छी तरह से प्रयोग कर पाएंगे। वैसे भौतिक जीवन में, फिजिकल लाइफ में सब कुछ स्टेबल चलेगा, लेकिन मेंटल हेल्थ आपकी, इमोशनल हेल्थ थोड़ी डिस्टर्ब रहेगी। आज एंग्जाइटी बहुत तंग करने वाली है, थोड़े परेशान रहेंगे मानसिक तौर पर। ऐसा लग रहा है कि सब कुछ अच्छा है फिर भी कुछ अच्छा नहीं है, ये भावना बहुत रहेगी। मतलब कि पता ही नहीं कि लाइफ क्यों जी रहे हैं, पता ही नहीं कि काम क्यों कर रहे हैं। एक नीरस सा जीवन आज थोड़ा सा आपका रहेगा, क्योंकि पैसा आ रहा है या ठीक ठाक पैसा होगा, सब कुछ है, लेकिन फिर भी जीवन का कोई औचित्य आज आपको नहीं लगेगा। बार बार लगेगा कि क्यों ये सब कर रहे हैं। ये जो भावना कभी कभी सबके अंदर आती है, कुछ इसमें अलग बात नहीं है। तो जितना धैर्य दिखाएंगे आज अपनी लाइफ में उतना अच्छा रहेगा, क्योंकि मानसिक स्तर पर, मानसिक तौर पर थोड़े से पीड़ित रहेंगे, थोड़े परेशान रहेंगे। अपने मन की बातें दूसरों को बताना ठीक है, अच्छा होता है, कभी-कभी शेयर करना पड़ता है या करना अच्छा भी होता है, लेकिन आज मत कीजिएगा, क्योंकि आज आप क्या बोलेंगे लोगों को समझ ही नहीं आएगा। मतलब कि आप अपने मन की बातें किसी से शेयर करने गए भी तो वो उसको नहीं समझ पाएंगे और वहाँ पे भी आपका मिसकम्युनिकेशन हो जाएगा। तो आज का दिन जितना सिंपल रख सकते हैं अपनी लाइफ में, जितना आप अपने जीवन को आज सरल रख सकते हैं, धैर्य के साथ बिता सकते हैं, उतना कीजिएगा। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं, अच्छा दिन है आज का। आ, ऐसा लग रहा है कि थोड़ा सा आपको डोमिनेट तो नहीं कहूँगा, लेकिन अथॉरिटी दिखानी पड़ेगी। लोग आपको फॉर ग्रांटेड लेते हैं, आपसे ज़्यादा काम करवाते हैं, आपकी हल्की सी किसने तारीफ़ कर दी तो आप भी थोड़ा हवा में उड़ जाते हैं और इसी चीज़ का लोग फ़ायदा आपके कार्य क्षेत्र में उठाते हैं। बिज़नेस पे चलते हैं, अच्छा दिन है। ज्वेलरी से संबंधित कुछ काम है, फैशन से संबंधित कुछ बिजनेस से आपका लाभ होगा। लव लाइफ पे चलते हैं, यदि छोटा मोटा झगड़ा हुआ था तो आज चीज़ों को सुलझा लीजिएगा, अपने तरफ से बड़प्पन दिखाकर थोड़ा इनिशिएटिव लीजिएगा और चीज़ें आराम से सुलझ जाएंगी। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, आपसे यही कहूँगा कि अंडरस्टैंडिंग बहुत कम हो गई है पिछले कुछ दिनों से। इस अंडरस्टैंडिंग पे आपको बहुत काम करना पड़ेगा। स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन अच्छा नहीं रहेगा, कुछ अचानक से नेगेटिव न्यूज़ प्राप्त हो सकती है जो आपको थोड़ा परेशान अवश्य करेगी। जहाँ तक सेहत की बात है, पेट से संबंधित रोग तंग करेंगे। <clears throat> सर्वाष्टक के हिसाब से आपका तीसरा स्थान अत्यंत बली है। अचानक से यात्रा आज करनी पड़ सकती है। आपके लिए उपाय ये है कि आपको शिवजी का ध्यान करते हुए एक सरसों का तेल का दिया उनको अर्पण करना है और साथ ही में आपको भैरव चालीसा का एक बार पाठ करना है। शुभ अंक है आपका वन, कलर है आपका ब्लू और भाग्य प्रतिशत है पैंसठ परसेंट। चलते हैं Sagittarius यानी कि Dhanu Rashi की तरफ। आज का दिन आपके लिए ठीक ठाक है, अच्छा ही है वैसे दिन तो आज भाग्य का साथ मिलेगा, फिजिकल स्ट्रेंथ भी अच्छी रहेगी। कोई कानूनी काम अटक रहा था वो पूरा हो सकता है। थोड़ा सेल्फिश बन जाइए, साफ शब्दों में कह रहा हूँ। देखिए जो सेल्फिशनेस है, लोग कह देते हैं कि भैया आप बहुत सेल्फिश हैं, आप बहुत सेल्फिश हैं। ये आज के समय में हल्का सा सेल्फिश होना, थोड़ा सा सेल्फिश होना कोई बुरी बात नहीं है, वरना बहुत ही ज़्यादा सीधे भी हुए तो लोग आपको जैसा कहते हैं कि बेच के खा जाएंगे। थोड़ा सा सेल्फिशनेस अपनी लाइफ में ले आइए। मैं ये नहीं कह रहा कि एकदम ही आ, उस स्तर पे पहुंच जाए कि लोगों का फ़ायदा उठाने लग जाए, नहीं, थोड़ा सा अपने लिए सेल्फलेस ना रहें, सेल्फिश थोड़ा सा बन सकते हैं, आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। चीज़ों को समझने में आज काफ़ी आपको सहायता मिलेगी। एक जो थिंकिंग प्रोसेस है वो बहुत क्लियर रहेगा। अपने स्किल्स पर और काम कीजिए, जो भी आपके स्किल्स हैं लाइफ में, आ, कुछ काम करते हैं उसके related skills, personal skills, communication skills, हर तरह के स्किल्स पर आज थोड़ा काम करेंगे, उनको बेटर करने की कोशिश करेंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं, आ, कुछ कार्य यदि अटक रहा था आपका कार्य क्षेत्र में तो वो कार्य आज पूरा हो सकता है। संपन्नता की तरफ वो कार्य आपका बढ़ेगा। जो लोग बिजनेस करते हैं, आज ज़्यादा काम शायद नहीं रहेगा, थोड़ा रिलैक्स्ड एटमॉस्फेयर रखिएगा और सोचिएगा कि बिज़नेस को और इम्प्रूव कैसे करें, क्योंकि आज आराम से बैठेंगे, रिलैक्स्ड होके बैठेंगे तो कुछ बहुत अच्छे आइडियाज़ बिजनेस में आपको आ सकते हैं। लव लाइफ पे चलते हैं।
ऐसा लग रहा है कि एक दूसरे के साथ रहना तो चाह रहे हैं, लेकिन जब आते हैं साथ में, मिलते हैं तो फिर लड़ाइयाँ ही होती हैं। जब दूर होते हैं तो एक दूसरे को याद करते हैं और जब साथ में होते हैं तो लड़ाइयाँ होती हैं। एक बहुत ही अलग से लेवल से इस समय आपका रिलेशनशिप गुजर रहा है। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, बहुत डिपेंडेंट हो गए हैं आप हर तरह से अपने लाइफ पार्टनर पे। ठीक है, डिपेंडेंसी तो होती है, तभी शादी करी है, लेकिन अत्यंत जब डिपेंडेंट हो जाते हैं तो प्रॉब्लम होती है। इस चीज़ का थोड़ा ध्यान रखिएगा। स्टूडेंट्स से यही कहूँगा, मेहनत थोड़ी कम कर रहे हैं। मेहनत यदि स्टूडेंट लाइफ में नहीं करी तो फिर आगे चलकर प्रॉब्लम ही होगी। सेहत के हिसाब से दिन अच्छा है आज, बल्कि कोई प्रॉब्लम आप फेस कर रहे थे उससे रिकवर भी कर सकते हैं। सर्वाष्टक के हिसाब से द्वितीय स्थान यानी कि दूसरा स्थान अत्यंत बली है। थोड़ा अपने कम्युनिकेशन स्किल्स पर काम करेंगे आप तो आपके लिए और बेटर रहेगा। कोशिश करिए कि जो भी बोले वो स्पष्टता से सामने वाले व्यक्ति को समझ आ जाए। आपके लिए उपाय है भैरव जी का ध्यान करते हुए तीन सरसों के दिए उनको अर्पण करने हैं और भैरव चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है आपका आठ, शुभ कलर है आपका वॉलेट, भाग्य प्रतिशत है 75%। चलते हैं Capricorn यानी कि मकर की तरफ। आज का दिन बहुत अच्छा दिख रहा है, आज भाग्य का बहुत साथ मिलने वाला है आपको। एक चीज़ कहूँगा कि यदि किसी से कुछ झगड़े हुए थे, पर्सनल लाइफ में कुछ वाद विवाद हुए थे, तो उन चीज़ों को सॉल्व करने की कोशिश कीजिए, क्योंकि जो जिनसे जिनसे भी आपका झगड़ा हुआ है या कुछ वाद विवाद हुए हैं, ऐसा लग रहा है वो चीज़ आपको बहुत मेंटली इमोशनली अफेक्ट कर रही है। तो क्या फ़ायदा उस चीज़ को और कैरी ऑन करके, थोड़ा सा बातचीत कीजिए, चीज़ें आराम से सॉल्व हो जाएंगी और उसके लिए दिन बहुत अच्छा है। अपनी इच्छाओं पर थोड़ा कंट्रोल करेंगे तो दिन और अच्छा जाएगा। अपने पैशन को फॉलो नहीं कर पा रहे, इसलिए नीरस सा जीवन थोड़ा हो गया है। जैसा मैंने शुरू में ही कहा था, दिन बहुत अच्छा है क्योंकि आज भाग्य का बहुत साथ मिलने वाला है, कोई आपकी इच्छा पूरी होने वाली है। अपनी बुद्धिमत्ता का भी बहुत अच्छा प्रयोग कर पाएंगे, हर चीज़ को लेकर जो आपकी समझ रहेगी वो बहुत अच्छी रहेगी। तो आज के दिन का आपको फ़ायदा उठाना है। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं, दिन ठीक ठाक सा है। इमोशंस ज़्यादा व्यक्त मत कीजिएगा, कोई भी पर्सनल लाइफ की बात अपने कलीग्स को, अपने आसपास के लोगों को मत बताइएगा। जहाँ तक बिज़नेस की बात है, आपसे यही कहूँगा कि थोड़े अपने नॉलेज को, अपने बिज़नेस के बारे में जो भी आपकी नॉलेज है उसको और अपग्रेड कीजिए, उसको और आगे बढ़ाइए, तभी अपने बिज़नेस में कुछ अचीव आने वाले समय में कर पाएंगे। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, पैशन की कमी हो गई है, कि पैशन दोबारा आपको जगाना पड़ेगा, तभी थोड़ा जो लव लाइफ है वो आगे की तरफ बढ़ पाएगी। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, यहाँ पे सब कुछ अच्छा दिख रहा है। थोड़ा सा सोशल रहिए, मतलब कि एज अ कपल एज अ मैरिड कपल थोड़ा सोशल इवेंट्स, दोस्तों के साथ बाहर जाइए और आज भी यदि कहीं बाहर जाते हैं तो एक फ्रेशनेस आपके वैवाहिक जीवन में आ जाएगी। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, बहुत अच्छा दिन है, परफेक्शन रहेगा आपके हर कार्य में। जो भी करेंगे वो बहुत अच्छी तरह से और एक सहज भाव के साथ कर पाएंगे। जहाँ तक सेहत की बात है, आपको एसिडिटी की प्रॉब्लम और सर से संबंधित प्रॉब्लम तंग करेगी। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका प्रथम स्थान ही अत्यंत बली है। पैसों के संबंध में कोई दिक्कत झेल रहे थे तो आज अचानक से कुछ ना कुछ उस संबंध में अच्छा हो सकता है। आपके लिए उपाय है शनि देव का ध्यान करते हुए शनि चालीसा का पाठ, भैरव महाराज का ध्यान करते हुए भैरव चालीसा का पाठ कीजिए और शनि देव को दो सरसों के तेल के दिए अर्पण कीजिए। शुभ अंक है आपका पाँच, कलर है आपका लाइट ब्लू और भाग्य प्रतिशत है एटी परसेंट। चलते हैं Aquarius यानी कि कुंभ की तरफ। दिन अच्छा है, सेलिब्रेशन का माहौल रहेगा, प्रॉस्परस दिन रहेगा, यानी कि बहुत अच्छा दिन आज रहेगा आपका। पैसों की प्राप्ति होगी, कुछ काम जो रुक रहे थे पूरे हो सकते हैं। अब मल्टीटास्किंग ज़रूर करनी पड़ेगी, यानी कि काम ज़्यादा करना पड़ेगा, कुछ एक्स्ट्रा काम संभालना पड़ेगा, लेकिन हर कार्य को पूरी सफलता के साथ करेंगे, एक्शन ओरिएंटेड रहेंगे, खाली नहीं बैठेंगे आज, सारा कार्य करने का प्रयास करेंगे। ज़्यादा कंट्रोलिंग मत बनिएगा, स्पेशली दूसरे लोगों को लेकर। दूसरा व्यक्ति क्या कर रहा है, वो उनकी अपनी चॉइसेस क्या है, इन चीज़ों पर ज़्यादा कमेंट भी मत कीजिएगा, वो चीज़ आपके लिए नकारात्मक हो सकती है। अदरवाइज़ तो आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा है, कुछ नई नॉलेज भी गेन कर सकते हैं और अपनी बुद्धिमत्ता के प्रयोग के कारण भी अपने लिए कुछ अच्छा अर्जित कर पाएंगे। बहुत अच्छा दिन है, लाभ उठाइएगा। लव लाइफ पे चलते हैं, करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं, आ, कुछ यदि मतभेद हो रहे थे किसी से या कुछ कन्फ्यूजन चल रही थी कार्य क्षेत्र में, तो वो प्रॉब्लम आज सॉल्व हो सकती है। जहाँ तक बिजनेस की बात है, आपसे मैं एक ही चीज़ कहूँगा कि थोड़ा सा अपने बिजनेस की मार्केटिंग पे ध्यान दीजिए, आपके लिए बहुत बेटर रहेगा। लव लाइफ पे चलते हैं। नया रिलेशनशिप स्टार्ट करने के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। जो लोग ऑलरेडी रिलेशनशिप में हैं उनसे भी यही कहूँगा कि कुछ नयापन लाइए, चीज़ें थोड़ी बोरिंग सी हो, हो जाएंगी अदरवाइज़। कुछ नयापन अपने रिलेशनशिप में आपको लाना पड़ेगा। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, यहाँ पे थोड़ा डाउट, थोड़ा सा कन्फ्यूजन, अविश्वास रहेगा, यानी कि विश्वास की कमी रहेगी, ये थोड़ा नकारात्मक रहेगा। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, अच्छा दिन है, कुछ ना कुछ अच्छा अचीव कर पाएंगे। सेहत के हिसाब से एंग्जाइटी की प्रॉब्लम थोड़ी बहुत तंग कर सकती है। जहाँ तक सर्वाष्टक की बात है, आपका बारहवां स्थान अत्यंत बली है। अपने कार्य क्षेत्र में आज जो भी प्रयास करेंगे उसके आपको बहुत अच्छे फल मिलेंगे। आपके लिए उपाय है भैरव जी का ध्यान करते हुए तीन सरसों के तेल के उन, दिए उनको अर्पण करें और भैरव चालीसा का एक बार पाठ करें। शुभ अंक है आपका चार, कलर है आपका येलो, भाग्य प्रतिशत है एटी परसेंट। आप चलते हैं पाइसेस यानी कि meen Rashi की तरफ। आज का दिन आपके लिए ठीक ठाक है। <clears throat> चीज़ों को ओवर एनालाइज मत कीजिएगा आज। ज़्यादा सोच विचार करने के कारण कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी भी हाथ से गंवा सकते हैं। ऐसा लग रहा है कि जो आप सच बोलते हैं कभी-कभी थोड़ा लोगों को चुभ जाता है, तो मैं ये नहीं कह रहा कि झूठ बोलना शुरू कर दीजिए, थोड़े डिप्लोमेटिक रहेंगे अच्छा रहेगा। आज थोड़ा कम बोलेंगे तो भी अच्छा रहेगा। जितना कम बोलेंगे उतना आज का दिन सरल और सिंपल रहेगा आपके लिए। कुछ नया सीखना चाहते हैं उसके लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। बल्कि आपको तो आज कुछ नया पढ़ना चाहिए, कुछ नई, कोई नई, नया शास्त्र, कोई नई बुक, कुछ भी आज पढ़ेंगे तो आपको बहुत अच्छा लगेगा। दिन के मध्य भाग के बाद अचानक से एक बार निराशा की भावना आ जाएगी, ज़्यादा लंबे समय के लिए नहीं, 15-20 मिनट के लिए, आधे घंटे के लिए, और उसके पीछे कोई कारण नहीं होगा, कोई स्पेसिफिक कारण नहीं होगा, बस अचानक से कभी-कभी मन हो जाता है निराश। चंद्रमा क्योंकि काफ़ी इस समय वीक चल रहे हैं, क्योंकि कृष्ण पक्ष होगा, अमावस्या के ऑलमोस्ट पास पहुंच चुके होंगे, तो इसके कारण भी ऐसा हो सकता है कि थोड़ा सा आपको इस तरह की भावना आपके मन में रहे। जल्दबाजी मत कीजिएगा किसी भी कार्य में, वरना प्रॉब्लम होगी। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं यहाँ पे सब कुछ अच्छा लग रहा है। पर्सनल लाइफ में कुछ प्रॉब्लम हो सकती है, लेकिन उसका इम्पैक्ट आप अपने प्रोफेशनल लाइफ पर नहीं पड़ने देंगे। जॉब के लिए दिन अच्छा है। एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में काम करते हैं, अच्छा रहेगा। जहाँ तक बिजनेस की बात है, कोई प्रॉब्लम चल रही थी बिजनेस में, उसका अंत हो सकता है। कोई पैसा रुका हुआ था वो वापस आ सकता है। अच्छा दिन है। लव लाइफ में यही कहूँगा कि देखिए, एक अनकंडीशनल प्यार होना चाहिए, एक अनकंडीशनल सपोर्ट होना चाहिए। ऐसा नहीं कि बस अच्छे समय में ही प्यार निकलता है या अच्छे समय में ही प्यार दिखता है। अगर ऐसा प्यार है आपका तो वो शायद प्यार झूठा ही है। जब तक प्यार अनकंडीशनल नहीं होता वो प्यार सच्चा नहीं होता। वैवाहिक जीवन पे चलते हैं, जो लोग शादीशुदा हैं, थोड़ा गुस्सा दोनों ही पक्ष में ज़्यादा रहेगा और इसके कारण थोड़ी से वाद विवाद हो सकते हैं। स्टूडेंट्स से यही कहूँगा कि सब कुछ तो ठीक है, लेकिन थोड़ा अपनी डाइट पर ध्यान दीजिए। शायद खाना ढंग से नहीं खा रहे और इसका एक बहुत नेगेटिव इम्पैक्ट स्टूडेंट्स पर पड़ता है यदि उनका खाना, उनकी डाइट अच्छी नहीं है तो। सेहत के हिसाब से आपको पैरों से संबंधित रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका दसवां स्थान अत्या सॉरी आपका नाइन्थ हाउस भाग्य स्थान अत्यंत बली है, तो आज भाग्य का साथ आपको अवश्य मिलेगा और धन के संबंध में भी कुछ अच्छा प्राप्त हो सकता है। आपके लिए उपाय है भैरव जी का ध्यान करते हुए ओम भैरवाय नमः इस मंत्र का 108 बार जाप कीजिए और एक सरसों के तेल का दिया भैरव जी को अर्पण कीजिए। शुभ अंक है आपका सात, कलर है व्हाइट, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। तो ये था Aaj Ka Rashifal. चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः।